रिंकू सिंग टी टुएंटी के आखरी दो ओवर्स में घातक बल्ले बाजी करते हुए अठेज दिन में तीरानवे रिन की संदार पारी खेली है क्या खबर इस वीडियो में अपसी को हम बताएंगे इसे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तफली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एपियल दोजर ताइस का केके आर बनाम गुजिराट टाइटन्स का मुकाबला आखरी ओवर में अपने पांच छकों से चेंपियन टीम जित छिनकर रातो रात फहमस होने वाले रिंकु सिंग आज टीम इंडिया के फिनिसर बन चुके हैं रिंकु सिंग भारत को ओ हीरा है जिसके टीम इंडिया की जिस से ज़्यादा चर्चे होते हैं ऐसा ही कुछ ऑस्ट्रेलिया के खिलाप टीट्यूएंटी सिरीच के दूसरे मुकाबले के बाद देखने को मिल रहा है टीम इंडिया की तरफ से 18 अगस्त को अपना टीट्यूएंटी डेब्यू करने वाले रिंकु ने अभी तक साथ इंटरनेशनल मुकाबले ही खेले हैं और महत चार पारियों में खेलने उतरे लेकिन आखरी के दो अवर उनके आखड़े वी रोधी टीमों के लिए बुरा संदे से नजर आ रहे हैं रिंकु सिंग ने आइरलेंड के खिलाप अपना टीट्यूएंटी डेब्यू किया था उस दोरान उन्हें दो मेच में बलेबाजी करने का मोका मिला जिसमें उन्होंने 38 और 37 रन की तेज तरार पारियों को अंजाम दिया इसके बाद जब वे अस्टेलिया के खिलाब इस सिरीज में उतरे तो पहले ही मेच में कंगारों में खौफ भरना सुर्ग कर दिया पिछले मेच में उन्होंने 4 गेंज में 35 रन की तेज से महमानों के हाथ से जित छिल ली वहीं दूसरे मुकावले में 31 रन बनाने के लिए रिंकु सिंग ने महद 9 गेंज खर्श किये उन्होंने 4 चोके और 2 गगन चुबी छक्के लगाए आकरी 2 ओवर्स की बात करें तो रिंकु सिंग ने अभी तक 28 गेंजों का सामना किया है जिसमें 93 रन ठोक दिये हैं इस दौरान उनके बल्ले से 9 चोके और 8 गगन चुबी छक्के देखनों को मिले हैं